नमस्कार आप देख रहे हैं कमासान.डाट कॉम मैं हूँ आपके साथ दिक्षा भानुपियर सोशल मीडिया आज एक ऐसा प्लैटफॉर्म बन गया है जिस पर जो लिखतो लोग विश्वास आसानी से कर लेते हैं कई अफ़ाहें सोशल मीडिया पर फैलाई जाते हैं कभी-कभी ये अफ़ाहें किसी की जान तक ले लेती है हाल ही में एक ऐसा ही मैसेज बाइरल हुआ जिसके बाद बैंकों के बहार लोगों की फीर लगती है मैसेज था प्रधानमंत्री मोधित वारा पंदर लाख रुपे देनी का आग की तरह फैले इस मैसेज के बाद केरल में लोगों ने बैंक के बहार खाता खुलवाने के लिए लाइन लगा ली तैसे सोशल मेडिया पर ये अफ़वा फैले के केंदिस सरकार हरुस व्यक्ति को पंदरह लाख देनी की योजना बना रही है जिसके पास पोस्टल बैंक खाता है बस फेर क्या था? इस मैसेज को सच मानकर लोग पोस्टल बैंक खाता खुलवाने के लिए बड़ी संख्या में कतार में खड़े हो गए कतार में खड़े लोगों ने कहा कि सरकार प्रधानमंद्री द्वारा किये गए 15 लाक रुपे के वादे को पूरा करने की योजना बना रही है आलम ये रहा कि अकेले मुनार डाक का घर में पिछले तीन दिनों में 1050 से अधिक नए खाते खोले गए ये सभी लोग केरल के विख्यान परेटक इस्थल मुनार के चाय बागानों में काम करने वाले हजारों लोग दिहारी मजदूर हैं यही मजदूर खाता खुलवाने के लिए मुनार पोस्ट आफिस के बहार जमा हो गए इससे पहले मीडिया के मैसेजों नोई दावा किया था कि सरकार बेघरों के लिए जमीन और मकान देने की योजना बना रही है